हलो दोस्तो नमस्कार मैं हूँ रमेश राम्टे के और आरार ब्लाग में आपका स्वागत है तो दोस्तो आप देख सकते हो मेरे पीछे छत्रपति शिवाजी माराज की फोटो है और उजो पंत प्रदान के हातो हात में यह छत्रपति शिवाजी माराज की फोटो है और आप देख सकते हो उसमें छत्रपती शिवाजी माराद आगे है और उसके पीछे पंत है अन्ना पंत उसे कहते है जो कि वो एक ब्राम्मन दिखाई दे रहे है और दोस्तों दूसरे फोटो में आप देख सकते हो उसमें छत्रपती शिवाजी माराद है वैसा ही जो पंत प्रदान के हाथ में जो फोटो है वैसा ही फोटो दूसरे में छत्रपती शिवाजी माराद है और उसके पीछे जो मावडा है मावडा उसके पीचे है तो यह फोटो दो फोटो दिखाने का मेरा यही मकसद है कि दोनों फोटो में डिफ्रंस दिखा रहा है एक फोटो में जो अन्ना जी पंत है जो ब्राम्मन है शिवाजी महाराद के पीछे ब्राम्मन दिखाई जा रहा है और दुसरे फोटो में छत्रपती शिवाजी महाराद के पीछे एक मावडा दिखाया जा रहा है तो यह दो फोटो में डिपरंस है और इस फोटो को काफी अलग है मुझे यह कौन सा ऐसा चित्रकार है जिनोंने इस फोटो को बदल के उस फोटो में कनवर्ट किया है इस फोटो में एक मावला दिखाई दे रहा है उस फोटो में एक पंत दिखाई दे रहा है तो यह क्या कारण है जो कि छत्रपती शिवाजी महाराद को एक अलग अंदाज में दिखाई दे रहे है इसके माइने अलग-अलग निकाले जा सकते है आप भी सोच सकते हो कि छत्रपती शिवाजी महाराद के पीछे जो मावला है वो असली तस्विर है और यहाँ पे जो शिवाजी महाराद के पीछे जो एक पंद दिखाई दे रहा है वो नकली तस्विर है ऐसा करके उनकी क्या साजिश है और वो क्या करना चाहते है क्या छत्रपती शिवाजी महाराद का इतिहास बदलना चाहते है तो यह एक बहुत बड़ा विशे होगा तो दोस्तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ कमेंट्स करना है तो आप बता सकते हो कि छत्रपते शिवा जी माराज की असली तस्विर कौन सी है और इस दोनों में असली तस्विर कौन सी है तो दोस्तो यह वीडियो कैसा लगा प्लिज कमेंट बास में जरूर बताए और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें थैंक्यू